बाप रे यार, ये तो गलत भाई डिवाइसेस की बात करते हैं, आप इतने सारे डिवाइस लेकर आए हो, मैं चाहता हूँ आप ऑडियंस को दिखाओ और थोड़ा बताओ उनके बारे में।
चलो शुरू करते हैं हम इस डिवाइस से। तो बेसिकली इस डिवाइस को हम हैक आरएफ बोलते हैं। ये रेडियो फ्रिक्वेंसी को कैप्चर करता है और रिप्ले करता है। तो यूजुअली जितनी भी हमारी कार है या डोरबेल है या फिर बहुत सारे डिवाइसेस हैं जो रेडियो फ्रिक्वेंसी पे ऑपरेट करती हैं, तो इंडिया में
थोड़ा ना ऊपर कर दो भाई इस कैमरे में, ये आपका कैमरा थोड़ा दिखा दो।
ओके ठीक है, ऐसे ठीक है। तो इस डिवाइस को हैक आरएफ बोलते हैं। ये रेडियो फ्रिक्वेंसी को कैप्चर करता है और उसको रिप्ले कर सकता है। तो जैसे हमारी कार है, हमारी कार भी एक रेडियो फ्रिक्वेंसी इमिट करती है। आ, और भी जितनी डिवाइसेस है, जैसे आपने डोरबेल देखी होगी, आजकल कीलेस डोरबेल है, आप डोर बजाते हो और घंटी बज जाती है। या फिर कैमरे है, वो भी कीलेस है, मतलब सॉरी वायरलेस कैमरे है, तो वो एक रेडियो फ्रिक्वेंसी से मेन फ्रेम यानी मेन स्क्रीन को ब्रॉडकास्ट करता है इंटरनल स्क्रीन में एक पर्टिकुलर रेडियो फ्रिक्वेंसी पे। तो इस इन सारी फ्रिक्वेंसी को आप इस पर्टिकुलर डिवाइस से कैप्चर कर सकते हो, रीप्ले कर सकते हो। इवन किसी भी तरह की कार कीज़ को हम इससे इंटरसेप्ट कर सकते हैं, रीप्ले कर सकते हैं, इवन जैमिंग तक परफॉर्म कर सकते हैं। तो इसमें कई सारे एंटीना लगता है। अगर मुझे जैमर लगाना है तो हम एक साथ जैमर ऑन करेंगे, जब भी आप कार की की दबाओगे तो वो कार तक ना जाके जैम हो जाएगी और हमारी डिवाइस में कैप्चर हो जाएगी। उसके बाद उसकी का हम दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं।
तो आप कोई भी गाड़ी अनलॉक कर सकते हो फिर इससे।
हाँ, लगभग सारी कार।
बट आप इंजन चालू नहीं कर सकते।
इंजन चालू करने के लिए हमारे पास दूसरा सॉल्यूशन है।
बताओ वो क्या है?
वो क्या है?
आ, उसमें ऐसा होता है कि जब भी आप अपनी कार की इंजन के पास ले जाओगे तो इंजन में एक इमोबिलाइज़र होता है, इंजन इमोबिलाइज़र। तो कार की की हमेशा एक बहुत छोटी रेडियो वेव्स भेजती रहती है लगातार कनेक्ट करने के लिए। तो जब भी कार की एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे होगी वो रेडियो वेव्स भेजेगी और कार का जो इंजन है वो उस रेडियो वेव को रिसीव करेगा और ये समझ जाएगा कि हाँ यार ये कार तो अपने मतलब की कार के आसपास है। तो उस केस में भी हम आ, कुछ डिवाइसेस का यूज़ करके ना कार, जैसे मैं आपके पास अभी बैठा हूँ और मैंने आपकी कार की की और कार का कार की की जो हमेशा इमिट करती रहती है वो मैंने कैप्चर कर रखा है। तो कार अनलॉक के साथ साथ मैं एक डिवाइस लेके जाऊंगा कार के पास और कार को लगेगा कि यार ये ना कार की मेरे पास ही है और कार स्टार्ट हो जाएगी। इसका दूसरा एक ऑप्शन भी है, अगर मेरे पास वो आपका कार की की का क्लोन नहीं है तो कार में आपने देखा होगा ओबीडी पोर्ट होता है।
ये क्या होता है भाई?
अच्छा, कार बेसिकली एक ईसीयू से कनेक्टेड होती है। जितने भी कार के डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स हैं वो एक ईसीयू से कनेक्ट करते हैं। वो सारा आ, सारा जो कम्युनिकेशन है उसको कैन बस बोलते हैं, कंट्रोल एरिया नेटवर्क।
तो क्या होता है कि आ, कार की स्टेयरिंग के राइट साइड में एक एक पोर्ट होता है, आपको उस पोर्ट को ओपन करना है, वहाँ एक हैकिंग डिवाइस लगानी है और आपको कार को डायरेक्ट स्टार्ट कर लेना है। या वहाँ वहाँ से हम उस पोर्ट में डिवाइस कनेक्ट करते हैं तो जैसे हमारी की एक की इमिट करती रहती है, कार भी सेम तरह की की इमिट करती रहती है की से कनेक्ट करने के लिए। तो हम कार से भी वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके फिर उसको रिप्ले कर सकते हैं, तो वहाँ से कार स्टार्ट हो सकती है। तो बहुत सारे अटैक हैं कार में तो।
और भाई ये डिवाइसेस जितनी भी ये जो लग्जरी कार्स हैं वो वो भी हैकेबल है वो भी खुल जाएँगी इन डिवाइसेस से?
बिल्कुल, मैंने कई सारी कार्स में ट्राई किया है तो चल जाती हैं।
मर्सिडीज़ बी जो बड़ी बड़ी ब्रांड्स हैं ये सब ये सारी।
हाँ चल जाती हैं, बट थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। देखो नॉर्मल कार्स में क्या है कि नॉर्मल कार में हमने की डाली और हर बार सेम तरह का रिस्पॉन्स जनरेट करता है कि सेम तरह का पैटर्न जनरेट हुआ, हमने उस पैटर्न को रेडियो वेव्स को कैप्चर किया और रिप्ले कर दिया। जो थोड़ी महंगी कार्स हैं जैसा मर्सिडीज़ या बीएमडब्ल्यू की बात कर रहे हैं, तो वो रोलिंग की यूज़ करते हैं। उसमें एक की एक बार दब गई या एक की एक बार चली गई तो दोबारा वो की रीयूज़ नहीं होगी। तो वहाँ हम क्या करते हैं, हम सीक्वेंस देखते हैं। सबसे पहले आपने की दबाई, फिर दूसरी बार की दबाई, तो किस तरह से सीक्वेंस, किस ऑर्डर में कार सीक्वेंस भेज रही है। तो एक
तो हैकर को मल्टीपल टाइम्स गाड़ी के पास जाना पड़ेगा जब वो अनलॉक या lock हो रही है। एक बार से काम नहीं चलेगा।
नहीं, दो दो तीन चीज़ें मैं इसमें कर सकता हूँ। एक तो हमने सीक्वेंस देख लिया कि यार इस तरह से सीक्वेंस है, तो अब नेक्स्ट जब कार की प्रेस होगी तो हमारे पास ऑलरेडी तीन चार सीक्वेंस पड़े हैं, तो अगला सीक्वेंस कैसा होगा, तो कुछ सॉफ्टवेयर के थ्रू हम नेक्स्ट सीक्वेंस कैलकुलेट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि जब भी आप कार की कार में अनलॉक या lock की दबा रहे हो, हमने जैमर ऑन कर रखा है और आपका वो की हमने कैप्चर करके स्टोर कर लिया, अब वो यूनिक की है। दोबारा हम कार के पास जाएंगे तो कार को अभी तक वो की रिसीव नहीं हुई है, तो कार के लिए वो अननोन की है और हम उसको रिप्ले करेंगे, चल जाएगा, बट वो एक ही बार चलेगा, दोबारा नहीं चलेगा। एक बार हम कार अनलॉक कर लेंगे उससे।
अच्छा जी।
तो इस केस में तो बंदा सेफ ही नहीं है अगर हैक करना चाहे बंदा कर सकता है।
भाई फॉर्चुनर तो एक ही बार में हैक कर दोगे आप?
I believe हो जाना चाहिए।
ऐसी कौन सी गाड़ी जो हैक नहीं हो पाती? कौन सा ऐसा ब्रांड है?
आ, मुझे अभी तक तो इंडिया में जितनी भी कार्स आ रही है आ, उसमें से तो लगभग सारी मैंने खोल रखी हैं, सारी खुल जाती हैं।
अच्छा।
मैंने कई सारी कार कंपनीज को रिपोर्ट भी किया है बग को फिक्स करने के लिए।
तो वो करते हैं मतलब उसका रिस्पॉन्स देते हैं कि हम इसको फिक्स करेंगे या किया भी है किसी ने?
कुछ पे हाँ करा है, करा है, टाटा ने करा है, एक दो कंपनीज और करा है। तो वो जो भी नेक्स्ट फर्मवेयर अपडेट आता है उसके साथ वो फिक्स कर देते हैं या कोशिश करते हैं।
भाई वॉल्वो भी कर दोगे आप? वॉल्वो तो कहते हैं सबसे सेफ़ और सबसे सिक्योर गाड़ी है।
डिपेंड करता है, अगर हम इस डिवाइस से नहीं कर सकते तो कैन बस से कर सकते हैं। तो कैन बस की सिक्योरिटी टेस्टिंग भी होती है, जो स्मार्ट ये स्मार्ट वॉल्वो बसेस हैं उनकी भी सिक्योरिटी टेस्टिंग होती है।
अच्छा।
तो अगर हम किसी तरह से की फॉब का यूज़ करके नहीं हैक कर सकते तो हम हार्डवेयर के थ्रू या कैन बस के थ्रू, मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई रास्ता है निकल आता है करने का।
तोड़ आ रहे हैं।
अच्छा ये प्लेन्स के साथ भी है कि बड़े बड़े प्लेन्स हो गए उनको उनको भी कर सकते हैं?
बड़े बड़े प्लेन्स बेसिकली रेडियो वेव्स पर आ, काम नहीं करते, रेडियो वेव्स पर सिर्फ कुछ इमरजेंसी फ्रीक्वेंसी पे काम करते हैं, तो प्लेन्स के साथ आप ऐसा नहीं कर सकते।